Hello all, this is question number 16 from chapter number 18 geometrical optics, questions for short answer If a spherical mirror is dipped in water, does its focal length change? तो इसका answer क्या है? इसका answer है no. कैसे? समझते हैं जैसे example की रूप में मैं एक converging mirror बना लेता हूँ एक converging mirror बना लेता है तो यह mirror हो गया आपना है यह mirror हो गया और principal axis इसकी 20 से पास होईगी यह principal axis होगी अब मालोग अब क्या होता है भाई, focal length क्या होता है converging mirror का जैसे कोई parallel beam of light आई ठीक है, SAI और SAI अभी मैं को नहीं पता की बाहर air है की पानी है, एक normal सी बात कर रहा हूँ तो यह रहे, SAI आ रही है, SAI और SAI यहाँ पर क्या होगा reflection होगा, reflection होगा और यह light ऐसे आएगी और यह light ऐसे आएगी ठीक है, और focal length क्या होती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की distance, इसको अपन बोलते है focal length अब सोचो, इन दोनों points में हुआ क्या, इन दोनों points में हुआ reflection reflection की principles क्या है, reflection का principle यह है कि जैसे मान लो एक normal line बनाता हूँ इस point पर मैं normal बनाता हूँ, normal to the surface, of the mirror और इस point में भी normal बनाता हूँ तो जो reflection की नियम है, reflection की नियम है वो यह कहते हैं कि angle of incidence जो की i होता है वो किसके बराबर होता है, angle of reflection के, इस angle को बोलते हैं, ठीक है, तो i बराबर r होता है इस तरीके से, इस case में, second light की case में, यह light आई, तो यह जो है अपना angle of incidence हो गया और यह reflected light है, तो यह हो गया अपना angle of reflection, तो यहाँ पर भी आई बराबर क्या हो जाएगा, आप हो जाएगा अब जो reflection के नियम है, laws of reflection, वो इस बात पर depend नहीं करते कि, जो light ray है, यहाँ पर light है, जो कि जाकि mirror में टकरा रही है इस बात पर depend नहीं करते कि, आप पानी में हो जाएगा, आप air में हो, क्योंकि i बराबर r ही होता है, जबकि reflection की case में SNES law follow होता है, reflection की case में क्या i बराबर r होता है, बिलकुल नहीं, reflection की case में क्या होता है, sin mu i into i is equal to sin mu r into r तो यहाँ पर depend करता है कि, medium का जो refractive index है, जहाँ से जहाँ light, जैसे मान लो कोई surface है, वहाँ से light जाके ऐसे refract होगी तो angle of reflection और angle of incidence डिपेंड करता है दोनों के refractive index पर, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है न, light travels in straight line, और जब वह reflect होती ही तो angle of incidence और angle of reflection बराबर होता है, यह reflection के लिए होना है, और चुकि हम mirror की बात करें, तो mirror क्या करता है, light को reflect करता है, इस वज़े से कोई फरक न सारी light टक राएगी और यही जो है वो focal length होगा, ठीक है भी, तो I hope it is clear, thank you so much.